अलो फैंट सेलकूंटीज इंडिया वन्स अग गें तो रास्तान विद्र जिवाग ने ये विगब तिजारी किये जो कि जैयन जूनियर केमिस्ट और इंफर्मेटिक असिस्टेंस के लिए है ये बहुत ये अच्छी वेकेंसी है और जो भी आप इसकिन पर देख रहे हैं ये तो यहां पर सबसे पहले जैयन की अगर बात करें तो टोटल 946 वेकेंसी है और जिनको इसे एक केटेगरी में यहां पर डिवाइट किया गया है जो कि इस वीडियो का आप पर पहुज करके देख सकते हो या फिर आपको ये ओफिसियल नोडिकेशन मिल जाएगा हमारे टेल केटेगराइज किया गया है और कास्ट वाइज भी यहां पर केटेगराइज किया गया है कास्ट की जो केटेगरी गया है सबसे पहले सेलरी की बात करते हैं तो यहां पर क्लियर लिखावा है जैयन और जूनियर कमेस्ट की सेलरी सेम रहेगी जो की लेवल 10 में इनको रखा गया है और प्रोबेशन के टाइम पे आपको फिक्स 23,700 रुपए पर मन्त यहां पे मिलने वाले हैं और प्रोबेशन जैसे ही कंप्लीट होगा तो आपकी स्टार्टिंग बेसिक पे 33,800 रुपए होने वाली है जो कि बहुत ही अच्छी कासी बेसिक पे है और कम से कम यहां पे 45,000 के लगबग आपकी सेलरी स्टार्टिंग सेलरी होने वाली है जो कि बहुत ही अच्छी सेलरी है और इंफर्मेटिक असिस्टेंट की अगर बात करें तो लेवल 8 में यहां पे इंफर्मेटिक असिस्टेंट को रखा गया है जो प्रोबेशन के टाइम में 18,500 रुपए प यह विद्वतिव भाग में और वेकेंसी भी अच्छी खासी अवैलेबल है तो बिल्कुल भी मौका नहीं को आए अगर आपके पास में डिजाइड एजुकेस्टान कौलिकेशन है तो तो अब हम एजुकेस्टान की ही बात करेंगे जेएन की अगर बात करें तो जेएन के यहां पर बीटेक डिग्री मांगी गई है गरेजिएशन डिग्री इन इंजिनियरिंग जो बीटेक याप बी अगर आपने किया हुआ है अगर इलेक्रिकल की बात करें तो इलेक्रिकल ब्रांच में आपके पास में बीए या बीटेक होना चाहिए तो आप इलिजिबल हो इंजिनियरिंग इंजिनियरिंग होनी चाहिए आपके पास में जो की आपके पास में होनी चाहिए या फिर यहां पर आपके पास में एक ऑप्सन दिया गया है मेकनिकल इलेक्रिकल और प्रोड़क्शन इंजिनियरिंग की डिग्री भी आपकी चलेगी लेकिन उसके साथ मे आपके पस में डिपलोमा होना चाहिए, industrial safety ब्रांच में, अब बात करेंगे, यहाँ पर junior chemist के लिए, जो junior chemist के लिए, यहाँ पर post-graduation degree मांगी गई है chemistry में, या फिर आपके पास में, chemical engineering में, डिगरी होनी चाहिए, बीडिग होना चाहिए, chemical engineering में, या फिर post-graduation होना चाहिए, chemistry subject के साथ में अब बात करते हैं informatic assistant की तो यहां पर बहुत सारी qualification दी हुई है अगर इन में से कोई भी qualification आपके पास में है तो आप यहां पर eligible होंगे तो सबसे पहले यहां पर दी हुई है या तो graduation या फिर आपके पास में full time degree है B.E. या B.T.E.C. में इन इन इंजिनियरिंग में जिसको पर टेक्निक बोला जाता है वह अगर आपने किया है तो आप eligible होंगे और साथ में यहां पर दिया हुआ है अगर आप यहां पर eligible होंगे और साथ ही अगर आपने ओ या उससे high level का कोई भी certificate होंगे और यहां पर नीचे qualification दी हुई है जो कि मैं यहां पर स्कॉल डाउन करके आपको दिखा देता हूं तो नीचे भी यहां पर qualification दी हुई है जो कि आप देख सकते हो graduation की डिग्री होने की चाहिए आपके पास में और उसके साथ में computer operator and programming assistant या फिर data preparation and computer software में आपके पास में certificate भी होना चाहिए साथ यहां पर सबसे important चीज़ आपकी typing speed यहां पर दिए 20 word per minute आपकी typing speed होनी चाहिए हिंदी और इंग्लिस दोनों में तो यह सबसे important यहां पर qualification है जो कि आप अगर पूरी करते हो तो बहुत ही अच्छी यह जो कि पॉस्ट वाइज और जो विभाग है अलगलग विभाग है विजली विभाग में भी उनके अनुसार यहां पर पूरी लिटेल दी हुई है थोड़ा बहुत और साथ ही junior engineer civil RVUN उन्होंने 43 साल रखा है जो RVUN है जो विजली विभाग काई है विभाग है उसने 43 साल यहां पर रखा गया इन तीन पॉस्ट के लिए बाकि सब के लिए यहां पर 42 साल अपर रेज लिमिट रखी गई है जिसमें informatic assistant और junior chemist भी सामिल है अब बात करते हैं य दी हुई है इन website पर जाके आप information ले सकते हो इस वी अप्लिकेशन फीस के बारे में तो यहां पर क्लियली लिखा गया है जनकी फैमिली की annual income है वह डाइलाक्स रुपए से अगर ज्यादा है तो उनके लिए सोला सो रुपए application फीस रखी गई है और साथ ही जनर और AWS केटेगरी जिनकी फैमिली की annual income डाइलाक्स रुपए से कम है और साथ ही ST, ST, OBC और सारी जितने भी केटेगरीज है उनके लिए 1400 रुपए application फीस रखी गई है जो की बहुत ज़्यादा है जो normal vacancies आती है गवर्मेंट की उनसे बहुत ज़्यादा यह application फीस है लेकिन अगर आपको यह जो पानी है तो यह application फीस आपको बढ़नी होगी और आपको आवेदन करना होगा फ्रेंड्स हमाई चैनल डीजी इंडिया को जरू सब्सक्राइब कर लीजी क्योंकि गवर्मेंट की जो भी vacancies आती है जो भी विकिप्ति जारी की जाती है उन सारी विकिप्तियों